देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। भुनने से क्या है, इसमें खुशबू बहुत अच्छी आती है। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका cartdue kitchen में। मेरा नाम है मनीषा। आज हम बनाने जा रहे हैं मूंगफली और nariyal ke laddu. ये हम बनाएंगे बची हुई चाशनी से। जो हमारे घर में अक्सर रसगुल्ले की चाशनी बच जाती है, उसको हम फेंक देते हैं। आज ये हम उसी से बनाएंगे। इसके लिए मैंने लिया है एक कप नारियल का बूरा, आधा कप मिल्क पाउडर, एक कप मूंगफली, एक कप चाशनी और थोड़ी सी चेरी। ये टूटी फ्रूटी जो हम यूज में लेते हैं वही है। साथ ही इसके इंग्रेडिएंट्स की लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की रेसिपी। सबसे पहले हम मूंगफली को ड्राई रोस्ट करेंगे। इसको हम एक कढ़ाई में डाल के अच्छे से सेकेंगे और उसके छिलके उतारेंगे। मूंगफली को हमने सेक लिया है और इसके छिलके उतार दिए हैं। अब हम इसको मिक्सी में चला के एक पेस्ट बनाएंगे इसका। मूंगफली को अच्छे से बारीक मैंने पीस लिया है, इसका एक अच्छा पेस्ट बन गया है। अब हम पैन में डालेंगे दो चम्मच घी। पैन में मैंने दो चम्मच घी डाल दिया है। घी थोड़ा सा गर्म हो जाए उसके बाद हम इसमें नारियल का बूरा डालेंगे। घी गर्म हो गया है, अब ये नारियल का बूरा हम इसमें डालेंगे और इसको दो तीन मिनट के लिए सेकेंगे। इसको भूनते हुए लगभग दो मिनट हो गए हैं। हम इसको लगातार चलाते रहेंगे, नहीं तो ये नीचे से जल जाएगा, ऊपर से सफेद रह जाएगा। देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। भुनने से क्या है, इसमें खुशबू बहुत अच्छी आती है। अब हम इसमें मूंगफली का जो हमने पीसा था वो इसमें मिक्स कर देंगे। इसको थोड़ा सा मिक्स ही करना है, भुनना नहीं है, क्योंकि मूंगफली हमारी ऑलरेडी भुनी हुई है। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें डालेंगे मिल्क पाउडर। इसको भी अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें डाल देंगे चाशनी। ये चाशनी हमने इसमें डाल दी है। अब इसको तीन से चार मिनट के लिए लगातार चलाते हुए भुनेंगे। ये मिक्स हमारा देखो गाढ़ा होने लगा है। अभी इसको एक दो मिनट और हम पकाएंगे जब ये नीचे से घी छोड़ने लगेगा। इसको हमें लगातार चलाते रहना है, छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है। ये देखिए ये अपने आप तला छोड़ने लगा है, लेकिन अभी इसमें एक मिनट और लगेगा। ये मिक्स अच्छे से गाढ़ा हो गया है। ये देखिए इसने घी भी छोड़ना चालू कर दिया है। अब इस स्टेज पे इसको हम बंद कर देंगे। हम चाहें तो इसको चेक भी कर सकते हैं, थोड़ा सा ऐसे हाथ में लेकर एक चम्मच में लेंगे हम इसको और इसका लड्डू बना के देखेंगे। ये देखिए इसके लड्डू आसानी से बन रहे हैं, मतलब ये हमारा रेडी है। अब हम इसको एक बाउल में निकाल लेंगे और ठंडा होने देंगे, उसके बाद हम इसके लड्डू बनाएंगे। ये मिक्स हमारा ठंडा हो गया है। इसको बिल्कुल ठंडा नहीं करना है, थोड़ा सा इसको गर्म ही रहने देना है। अब हम इसमें ये टूटी फूटी मिलाएंगे।
इसको मिक्स करेंगे। आप चाहें तो इसकी जगह ड्राई फ्रूट भी मिला सकते हैं। टूटी फ्रूटी से देखने में बहुत सुंदर लगते हैं तो इसको बच्चे भी बहुत शौक से खाते हैं। अब हम इसका थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इसके लड्डू बनाएंगे। ये देखिए, बहुत आसानी से ये लड्डू बन गए हैं। हम चाहे तो इसको ऐसे भी खा सकते हैं। इसको हम चारों तरफ नारियल से भी लपेट के सर्व कर सकते हैं। इसी तरह से मैं सारे लड्डू बना के तैयार कर लूंगी। ये लड्डू बनकर तैयार हो गए हैं। ये बहुत ही सुंदर और सॉफ्ट बने हैं। हमने इसमें एक्स्ट्रा शुगर नहीं मिलाया है। अगर आप मीठा ज़्यादा खाते हैं तो आप इसमें थोड़ी सी शुगर ऐड कर सकते हैं। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिए। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर पास वाले बेल आइकन को दबाकर ऑल क्लिक करें। Thank you.